हेलो एवरीवन, नमस्कार। Welcome to my YouTube channel Agrim. मैं Sunil Abhivyakti दिल्ली मुखर्जी नगर से आप सबका स्वागत करता हूँ। एक यूपीएससी इंटरव्यूअर अभिव्यक्ति सिविल सर्विसेज मैगजीन का संपादक लेखक, दिल्ली में परिचित कोचिंग संस्थान का डायरेक्टर, Unacademy का एजुकेटर। चलिए स्टार्ट करते हैं Day 3. और बड़ा अच्छा लग रहा है कि आप सब बहुत अच्छा इसको रिस्पॉन्ड कर रहे हैं और उम्मीद करता हूं कि हम लोग पाँच महीने की अपनी इस यात्रा में बहुत अच्छे ढंग से तैयार होंगे। ये अभी आप कर रहे हैं, फिर ऐसा नहीं होगा कि आप ही करते रह जाएंगे, हम भी एनालिसिस लेके आएंगे, यानी हिस्ट्री का, यानी ज्योग्राफी का, यानी इकोनॉमिक्स का, सारी चीज़ें आएंगी। तो एकदम डबल ट्रिपल मिल करके हम लोग सफलता की तरफ बढ़ेंगे। Unacademy Subscription प्लेटफॉर्म, जो भी बच्चे यूपीएससी की तैयारी ऑनलाइन करना चाहते हैं, इंडिया के लार्जेस्ट लर्निंग प्लेटफॉर्म पे आप सबका मैं स्वागत करता हूं। आप यहां पर आ करके कनेक्ट हो सकते हैं मेरे साथ, आ, मेरी ऑप्शनल ऐसे एथिक्स बेस्ड क्लास में, जिसमें आपको कंप्लीट यूपीएससी की तैयारी कराई जाएगी। ये मेरे बारे में कुछ जानकारी। अगर आप हमारा जीएस Subscription लेना चाहते हैं तो हमारे पास दो ऑप्शन, एक प्लस एक आइकॉनिक। प्लस Subscription में आप देख सकते हैं बारह महीने में अगर आप SKLIVE कोड मेरा यूज़ करते हैं, आफ्टर आपको टेन परसेंट डिस्काउंट मिलेगा और मात्र चौवालीस हज़ार रुपये में और चौंसठ हज़ार आठ सौ रुपये में, यानी चौवालीस हज़ार में एक साल, चौबीस महीने का दो आप जो है चौंसठ हज़ार में दो साल के लिए आप हमारे साथ कनेक्ट हो सकते हैं। आइकॉनिक में आते हैं, दोनों में अंतर क्या है प्लस और आइकॉनिक में? यहाँ पर आपको मिलता है पर्सनल मेंटोरशिप, Unacademy आपको एक पर्सनल कोच प्रोवाइड कराती है, तो आप यहाँ पर भी कनेक्ट हो सकते हैं। मेरा कोड SKLIVE आप यूज कर सकते हैं। चलिए बच्चों, मेरा फिफ्टी परसेंट काम, यानी मैं अपना काम शुरू करता हूँ। दो दिन हो चुका है और जैसा आप सबको ये पता है कि हर दिन अलग अलग विषय दिए जा रहे हैं। क्यों दिए जा रहे हैं? एक तो आपके अंदर आप अपना तो कुछ भी पढ़िए, क्यों दिए जा रहे हैं? आप अपना कुछ पढ़ रहे हैं, यानी इकोनॉमिक्स पढ़ रहे हैं तो आप पूरा खत्म करिए अपने ढंग से। ये मेरा वाला है, यानी जो आपको एडिशनल, कि यानी मैं क्या कर रहा हूं कि हर दिन एक एक, जिससे आपके अंदर एक एंथुजियाज्म बना रहे। और संडे को रिवीजन रहेगा, आज बता देता हूं, यानी कि हर संडे सुबह जो आपको लेक्चर मिलेगा, छुट्टी किसी दिन नहीं है। संडे रिवीजन और रिवीजन का एक साइंटिफिक तरीका आपको बताऊंगा कैसे करना है, आपको पता है, लेकिन थोड़ा और उस पर मैं मॉडिफिकेशन करूंगा। तो यानी छह दिन हम पढ़ेंगे, संडे को आप रिवीजन करेंगे और पांच महीने तक कोई विश्राम नहीं है। आप थक सकते हैं, आप थकिए, कोई मतलब नहीं है, किसी प्रकार की कोई रियायत नहीं है, याद रखिएगा। चूंकि एक बार आप फेल होइए फिर अगली बार उतनी ही मेहनत करनी पड़ती है, इसलिए प्रीलिम्स का कम से कम संकट खत्म करिए अपनी लाइफ से। तो मेरा पचास परसेंट काम क्या है, मेंटोर का पचास परसेंट काम क्या है कि अभी यानी सुबह छह बजे, बाकी तो दिन भर पढ़ाता ही रहता हूँ, सारी एनसीईआरटी खत्म कर दी, वो सारी एनसीईआरटी जो यूट्यूब पे हुई है, अरे सॉरी स्पेशल में, वो सब यूट्यूब पर भी होंगी, यानी अग्रिम पर भी होंगी। तो अपनी तरफ से भी हम लोग चल रहे हैं, आप अपनी तरफ से चलते रहें। तो प्रतिदिन शेड्यूल के अनुसार एक विषय के महत्वपूर्ण टॉपिक पर आपसे मैं चर्चा, उसके साथ करंट अफेयर्स। आज Day 3 है। Content Sunil Abhivyakti at the rate Unacademy telegram channel. बच्चों जो लिंक में वीडियोज हैं ठीक है, वो मिल जा रहे हैं, लेकिन बहुत से वीडियोस नहीं मिलेंगे तो वो हमारे इसी टेलीग्राम ग्रुप पर आपको pdf फाइल्स वहां पर मिल जाएंगे, ठीक है। तो भविष्य के प्रशासनिक अधिकारी आप सब 50% काम आप लोग करेंगे, ठीक है ना। और हमेशा प्रीलिम्स प्रीवियस ईयर पेपर पर फोकस हो करके ही पढ़ाई करेंगे, जिससे आपको पता लगेगा कि किस प्रकार के प्रश्न पूछे जाते हैं। अब आपके सामने भारतीय इतिहास Day 3 आपका जो काम होता है, यानी कि मैं बताता हूं, इतने चैप्टर हम लोगों ने निकाले हैं जिसमें से अभी आप पाषाण काल और सैंधव सभ्यता यानी प्राचीन काल में यह पार्ट पढ़ेंगे। अब कैसे पढ़ेंगे बच्चा, तो एक छोटा सा डायग्राम यहाँ पर, चूंकि इतिहास है तो जैसे कोई भी चीज आप पढ़ेंगे तो जो कला एवं संस्कृति वाला पार्ट है उस पर हम ज्यादा फोकस करें। कला एवं संस्कृति यानी चित्रकला, वास्तुकला और इसके अलावा, ठीक है ना, कला एवं संस्कृति। लेकिन कोई डिवीजन यूपीएससी का इस टाइप का एकदम क्लियर क्लियर है नहीं कि यही पूछेगा वही पूछे, कुछ भी पूछ लेता है। तो हम पाषाण काल और सैंधव सभ्यता का पूरा सामाजिक पहलू, आर्थिक पहलू, राजनीतिक पहलू, धार्मिक पहलू, सांस्कृतिक यानी कला एवं जो भी होगा हम कंप्लीट करेंगे, कोई भी चीज यहां पर छोड़ेंगे नहीं। क्या क्या पढ़ेंगे, तो दो चैप्टर यहां से हम एंशिएंट इंडिया हम लोग स्टार्ट किए हैं, मेडुअल और मॉडर्न भी है, तो दो चैप्टर अभी स्टार्ट कर रहे हैं। पाषाण काल में आप क्या क्या पढ़ेंगे, तो प्रागैतिहासिक काल, आद्य ऐतिहासिक काल व ऐतिहासिक काल, ये तीन है। अब हम लोग पाषाण काल पढ़ने जा रहे हैं, तो याद रखिएगा सिंपल क्या पढ़ना है, महत्वपूर्ण स्थल व वहां से प्राप्त वस्तुएं, यानी पाषाण काल में पूरा पाषाण, मध्य पाषाण और नवपाषाण, और कहां से क्या क्या वस्तुएं, जैसे आदमगढ़, बागोर, यहां से मेहरगढ़ वगैरह, ठीक है ना। तो ये सारी चीजें कहां से क्या मिला है, भीम बेटका, बघई कोर, लेखनिया, बहुत से स्थल हैं। तो पाषाण काल से क्या क्या मिला है क्या नहीं मिला वो आप यहां से करेंगे। और सोर्स इसका एनसीईआरटी होगा राम शरण शर्मा, ठीक है। फिर इसके बाद ताम्र पाषाण काल भी आप पढ़ेंगे, छोड़ेंगे नहीं। ताम्र पाषाण काल में जैसे एक एग्जाम्पल दिया हुआ कैथा संस्कृति, ऐसे ही कायथा संस्कृति, फिर आहाड़ संस्कृति, गिलुंद संस्कृति, ठीक है, फिर आपका ठीक दैमाबाद संस्कृति, सबके बारे में आप पढ़ेंगे, क्या है, क्यों है, कैसे। एनसीईआरटी प्राचीन भारत का इतिहास राम शरण शर्मा से बेहतर कंटेंट इन दोनों पार्ट के लिए कहीं अवेलेबल नहीं है। तो प्राचीन भारत का इतिहास पाषाण काल आप कहां से पढ़ेंगे, प्राचीन भारत का इतिहास पाषाण काल आप कहां से पढ़ेंगे, प्राचीन भारत का इतिहास एनसीईआरटी यानी एनसीईआरटी है क्लास इलेवेंथ की, कहां की है, क्लास इलेवेंथ की, ठीक है। इसको कैसे पढ़ना है वो मैं अपना वीडियो डाल दूंगा, उसमें लंबा वीडियो, उतना लंबा मत देखिएगा, केवल पाषाण काल और सैंधव काल तक ही देखिएगा, बाकी छोड़ दीजिएगा। आपको पता ही होगा मैं किस एनसीईआरटी की बात कर रहा हूं जो यहाँ पर कराई गई है।
तो हम लोग इलेवेंथ क्लास की एनसीईआरटी करेंगे, क्लियर है। और कैसे करेंगे, तो सबसे पहले हम उसके अभ्यास प्रश्न यानी जो प्रैक्टिस क्वेश्चंस हैं उन्हीं से, यानी पाषाण काल के अभ्यास प्रश्न जो भी हैं, फिर ताम्र पाषाण काल तो इतना बढ़िया एनसीईआरटी से अच्छा तो कहीं हो ही नहीं सकता है। तो दोनों चैप्टर हम बच्चों वहां से कंप्लीट कर लेंगे और आप उसको रिवीजन करेंगे। अभ्यास प्रश्न मैंने यहाँ इसलिए एक केवल संक्षेप में लिखा है क्योंकि अभ्यास प्रश्न ही मेरा आधार है। तो पाषाण काल भी हम पढ़ेंगे तो अभ्यास प्रश्न से ही पढ़ेंगे, याद रखिएगा। कल से अभ्यास प्रश्न का मैं स्क्रीनशॉट लगाया रहूंगा, जो भी एनसीईआरटी से पढ़ने वाला अभ्यास प्रश्न होंगे। ये हो गया आपका, ठीक है ना। और ये इंग्लिश में लिखा हुआ तो आप इसको फॉलो कर सकते हैं। अब आते हैं सैंधव सभ्यता। <clears throat> सैंधव सभ्यता तो खोज, विस्तार, नदियां, ठीक है, कौन किस नदी के किनारे बसा है, महत्वपूर्ण स्थल हड़प्पा से क्या मिला, मोहनजोदड़ो, कालीबंगा, लोथल, आलमगीरपुर, यानी इनकी विशेषताएं, वहां से क्या क्या वस्तुएं मिली हैं, हड़प्पा कालीन व्यापारिक, सामाजिक, आर्थिक और धार्मिक दशा, ठीक है। तो ये हो गया आपका धार्मिक। ये मेरी तरफ से आपको कल मिलने वाला काम है। <clears throat> ये भी स्रोत के रूप में क्या पढ़ेंगे, यानी सॉरी ये आज आपको मिलने वाला काम है। स्रोत सेम वही, यानी NCERT class eleventh, NCERT eleventh class, और वो भी अभ्यास प्रश्न रामशरण शर्मा। तो आपको कल का स्रोत केवल यही पढ़ना है। वीडियो मैं आपको भिजवा दूंगा अपना, बट लेकिन उसमें आपको सैंधव और यही काल पढ़ना है, इसके अलावा कुछ भी नहीं पढ़ना है। तो ये दो चैप्टर आप लोग कंप्लीट करिए, प्रीवियस ईयर्स क्वेश्चंस के आधार पर करिए। तीन पॉइंट फोकस रहिए, पहला कि पहली घटना कौन सी है, दूसरा सबसे खास घटना कौन सी है, और तीसरा अंतिम घटना कौन सी है। ये हमेशा से बनाते रहिए। ड्राइवर कॉन्सेप्ट्स को पकड़ते रहिए, यानी कि कौन से ऐसे कॉन्सेप्ट हैं जो पूरे उस खंड को लेकर के आगे चल रहे हैं। उम्मीद करता हूं इससे आप बेहतर से बेहतर ढंग से अपनी तैयारी को आगे बढ़ा पाएंगे। अब जनवरी का करंट अफेयर्स यानी जनवरी 2020 का, तो विजन आईएएस करंट अफेयर्स आपके लिए मैंने लगा दिया, कल्चर एंड मंथली इवेंट का, तो ये आप देख सकते हैं। संस्कृति, ये, ये भी आपको पीडीएफ मिल जाएगी, यानी कल्चर तो जनवरी से लेकर के जनवरी 2020 से लेकर के और अप्रैल 2021 तक का अगर हम करंट अफेयर्स में कल्चर में क्या-क्या चर्चित रहा है, तो क्या पता हम सीधा-सीधा करंट अफेयर्स से ही प्रश्न पकड़ लें। जो कल्चर के बड़े टेढ़े प्रश्न आते हैं, क्या पता वो चर्चा में रहे हो और वो आ जाएं। तो यानी कि हर एक विषय का जो है कल्चर यहाँ पर हो रहा है धीरे धीरे।
दो तीन हफ्ते के बाद मैं आपसे पूछूंगा, आपकी राय लूंगा। उस टाइम पर सब बच्चों को जो है कमेंट करना पड़ेगा। अभी आप लोग कम लोग करते हैं, बाद में सब करिएगा, मैक्सिमम लोग, जिससे कि मुझे पता लग सके कि क्या आप चैप्टर्स की संख्या बढ़ाई जाए या ना बढ़ाई जाए। लेकिन दो हफ्ते अभी नहीं, दो हफ्ते पहले हम लोग प्रायोगिक रूप से एक दूसरे के साथ चलते हैं। ये हो गया करंट अफेयर्स। थैंक यू बच्चा सो मच, जय हिंद, लेट्स क्रैक इट। मेहनत करते रहिए। ये समझिए पांच महीना मैंने आपको बांध दिया, आपको मैंने पांच महीना बांध दिया है और आपको अच्छे से पता है ये बांधा नहीं है, फिर खोलूंगा भी, आपको अच्छे से पता है यूट्यूब पर सारी चीज़ें अब एनसीईआरटी वगैरह हम लोग स्टार्ट ही करने वाले हैं, तो या स्पेशल क्लासेस में एनसीईआरटी वगैरह चली रही। तो खोला है कंटेंट से, बांधा है रेगुलरिटी से। ये रेगुलरिटी है, मन करे ना करे उदास मत होइएगा। मुझे प, प, पता है पहला रोज सब फॉलो करते हैं, दूसरा फॉलो करते हैं, लेकिन सातवें आठवें में जा करके अपने आप को वो क्या कर देते हैं, समाप्त कर देते हैं। यानी कि चलो यार आज कर लेंगे, परसों कर लेंगे। परसों पे मत डालिएगा, संडे पे मत डालिएगा, रोज का रोज खत्म करिए। नहीं एक दिन इतना हो जाएगा फिर बहुरी करोगे कब, जब ढेर सारा हो जाएगा फिर कब कंप्लीट करोगे, फिर आप छोड़ दोगे, फिर कोई और मार्गदर्शक ढूंढोगे जो शॉर्ट में काम करा दे। लेकिन जब एक बार पकड़ा है तो आप अंत तक चलते रहिए। ठीक है बच्चों, गॉड ब्लेस एवरीवन।